हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि जो मैथ का बेसिक लेवल का प्रश्न होता है, इसे हल कैसे किया जाता है। तो देख सकते हैं पर पहला प्रश्न है, चार कुर्सियों की कीमत तीन मेजों के मूल्य के बराबर है। अगर एक कुर्सी की कीमत छत्तीस रुपये है तो एक मेज की कीमत क्या होगी? देखिए इस प्रश्न को हल करना बिल्कुल आसान है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर है चार कुर्सियाँ, तो सबसे पहले लिखेंगे चार कुर्सी को। अब देखिए यहाँ पर प्रश्न में था तीन मेजों के मूल्य के बराबर है, तो देखिए इसके बराबर में लिखेंगे तीन मेज। अब देखिए इसको हल करने के लिए यहाँ पर प्रश्न में दिया हुआ है एक कुर्सी की कीमत कितना है, वह देखिए छत्तीस रुपये। तो देखिए हम लोग सबसे पहले यह पता करेंगे कि चार कुर्सी की कीमत कितना होगा। देखिए जो यहाँ पर एक कुर्सी की कीमत है, इससे आपको चार में गुना को करना है, क्योंकि देखिए एक कुर्सी की कीमत छत्तीस रुपये है। तो चार कुर्सी की कीमत को निकालने के लिए इसमें हम लोग चार से गुना करेंगे। चार से गुना छः में करें, यह हो जाएगा चौबीस का चार, हासिल हो जाएगा दो। चार का पहाड़ा तीन बार पढ़ें, यह होगा बारह, दो था हासिल तो यह हो जाएगा चौदह। यानी देखिए चार कुर्सी की कीमत कितना हो गया, वह हो गया एक सौ चौवालीस रुपये। यानी देखिए यह हो गया चार कुर्सी की, देखिए इसी के दाम के बराबर तीन मेज का दाम है। यानी तीन मेज का दाम कितना हो जाएगा, वह हो जाएगा एक सौ चौवालीस रुपये। यहाँ पर देखिए प्रश्न में एक मेज की कीमत को निकालना है। देखिए एक मेज की कीमत को निकालने के लिए आपको तीन से एक सौ चौवालीस में भाग को लगाना होगा। तो चलिए अब हम लोग एक सौ चौवालीस में तीन से भाग को लगाते हैं। देखिए तीन से चौदह में यह लग जाएगा चार बार में, यहाँ पर हो जाएगा बारह, चौदह में से बारह घटाने पर यह बचेगा दो। अब देखिए हम लोग यहाँ से चार को उतारेंगे, तीन का पहाड़ा आठ बार पढ़ें तो यह हो जाएगा चौबीस, और यह देखिए संख्या पूरा पूरा कट जाएगा। यानी एक मेज का कीमत कितना होगा, वह हो जाएगा अड़तालीस रुपये। तो आप लोग इसे अच्छे तरह से समझ गए होंगे। तो चलिए अब हम लोग दूसरा प्रश्न को हल करते हैं। तो देख सकते हैं पर दूसरा प्रश्न है, आठ किताबों की कीमत पाँच सौ बीस रुपये है, तो पाँच दर्जन किताबों की कीमत कितना होगा। देखिए इस प्रश्न को हल करना बिल्कुल आसान है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर लिखेंगे आठ किताब आठ किताब की कीमत कितना है, वह देखिए यहाँ पर है पाँच सौ बीस रुपये। अब देखिए आपको सबसे पहले एक किताब की कीमत को पता करना होगा। देखिए एक किताब की कीमत को पता करने के लिए आपको आठ से पाँच सौ बीस में भाग को लगाना है। तो चलिए हम लोग आठ से पाँच सौ बीस में भाग को लगाते हैं। देखिए आठ से बावन में यह लग जाएगा छः बार में और यहाँ पर हो जाएगा अड़तालीस। बावन में से अड़तालीस घटाने पर यह बच जाएगा चार। यहाँ से देखिए उतरेगा जीरो, आठ का पहाड़ा पाँच बार पढ़ें तो यह हो जाएगा चालीस और यह देखिए संख्या पूरा पूरा कट जाएगा। यानी एक किताब की कीमत कितना आ गया, वह आ गया पैंसठ रुपये। अब देखिए यहाँ पर प्रश्न में है पाँच दर्जन किताबों की कीमत कितना होगा। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर लिखेंगे पाँच दर्जन को। यहाँ पर देखिए आपको पाँच दर्जन का दाम को निकालना है। देखिए पाँच दर्जन का मतलब होता है एक दर्जन में होता है बारह, तो पाँच दर्जन में कितना होगा, तो हम लोग क्या करेंगे बारह से पाँच में गुना को करेंगे। बारह से गुना पाँच में करें तो यह हो जाएगा साठ। यानी देखिए पाँच दर्जन में कुल कितना किताब होगा, वह हो जाएगा साठ। यहाँ पर देखिए एक किताब की कीमत कितना था, वह था पैंसठ रुपये। तो हम लोग पैंसठ से या साठ में गुना को करेंगे, क्योंकि देखिए पाँच दर्जन का मतलब होता है साठ, यानी आपको साठ किताब की कीमत को निकालना है। तो हम लोग पैंसठ में साठ से गुना को कर देंगे। जीरो से गुना पाँच में करें यह होगा जीरो और यहाँ पर भी हो जाएगा जीरो। छः का पहाड़ा पाँच बार पढ़ें यह होगा तीस का जीरो और हासिल हो जाएगा तीन। छः का पहाड़ा छः बार पढ़ें यह होगा छत्तीस, तीन देखिए हासिल है तो यह हो जाएगा उनचालीस। अब देखिए यहाँ पर जो भी संख्या है इसको हम लोग आपस में जोड़ेंगे, यह हो जाएगा उनचालीस सौ रुपये। यानी देखिए अगर आठ किताबों की कीमत पाँच सौ बीस रुपये है तो पाँच दर्जन किताबों की कीमत कितना होगा, वह हो जाएगा तीन हज़ार नौ सौ रुपये। तो आप लोग इसे भी अच्छे तरह से समझ गए होंगे।